Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे हिडन Speciality Chemical के शेयर की। देखिए अक्सर हम बात करते हैं Speciality Chemical के स्टॉक्स की, और इस पर्टिकुलर सेक्टर को कहा जाता है मल्टीबैगर की खान। तो बताइए क्या कहा जाता है? मल्टीबैगर की खान, क्योंकि यहां से एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि अनेक मल्टीबैगर स्टॉक्स निकलते हैं। और इसके ऊपर काफी डिटेल में अब, अभी हमने कुछ दिन पहले चर्चा करी थी, why Speciality Chemical Stocks, why, क्यों, इसका आंसर जरा बताइए कमेंट के थ्रू। अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं तो आप जरूर जानते होंगे वाई Speciality Chemical Stocks, क्योंकि यहां पे इनका wide area of application, speciality chemical जो भी है, अलग-अलग केमिकल्स यहां पे कंपनीज बनाती हैं, उनका वाइड एरिया ऑफ एप्लीकेशन मतलब वो पर्सनल केयर, होम केयर में भी यूज हो जाते हैं, मतलब वो अलग-अलग इंडस्ट्री में यूज हो जाते हैं, वो फार्मा में भी यूज हो जाते हैं, वो टेक्सटाइल में भी यूज हो जाते हैं। तो वही एक केमिकल या एक कैटेगरी के केमिकल्स वो अलग-अलग इंडस्ट्री में यूज हो रहे हैं, तो इसका वाइड एरिया ऑफ एप्लीकेशन क्या है, इसके लिए खास है। तो इसीलिए यहां से निकलते हैं मल्टी बैगर स्टॉक्स। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं ऐसी एक स्टॉक जिसका नाम है अनुप्रास। आप कहोगे वाह, अनुप्रास नहीं, अनुपम रसायन की बात कर रहे हैं, और शॉर्ट फॉर्म में आप कहोगे हाँ, अनुप्रास अलंकार। देखिए सुना जरूर होगा आपने अलंकार के बारे में, अगर कभी पढ़ा होगा, अनुप्रास अलंकार, जहां पे अतिशयोक्ति की जाती है, और लेकिन Speciality Chemical अतिशयोक्ति के हकदार हैं। समझ गए क्यों, क्यों है हकदार? भाई अतिशयोक्ति के हकदार ये हैं। अनुप्रास अलंकार की हम बात कर रहे थे, Anupam Rasayan India Ltd. आज आप कहोगे 807 पे पहुंच गया, 8000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। लेकिन जैसा हमने बात की थी स्टॉक के फंडामेंटल वाइज, ये स्टॉक यहीं तक नहीं काफी दूरी तक का सफर तय कर सकता है। और क्यों ये स्टॉक रडार में आया था, अभी I think जो लास्ट रैली इस स्टॉक में आई थी वो ये रैली थी। इस रैली की वजह से 1 2 3 दिन के इस मूव की वजह से इस स्टॉक में एक रफ्तार दिखी और इंतजार था कंसोलिडेशन का। उस कंसोलिडेशन का 1 2 3 यानी कि 1 मार्च, 2 मार्च, 3 मार्च, और उसके बाद आप देख सकते हो छह, चार पांच के बाद देखिए 6 7 8 9, ये कंसोलिडेशन जिसका इंतजार था इस रैली के बाद। क्लियरली ये कंसोलिडेशन अगर आप ध्यान से देखो, समझो, देखिए कभी भी आपको हम बार बार कहते हैं ना, अगर भाई सफर काफी तेज है तो भाई अगर स्पीड काफी तेज है तो जो हॉल्ट आएगा, जो कंसोलिडेशन आएगी, वो आपको मौका देगी सफर करने में। एक बहुत बढ़िया एग्जांपल हम अक्सर आपको देते हैं। जनरली होता क्या है, जब ये, ये एकदम स्ट्रेट तो होता नहीं है कहीं पे, ये फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट है, तो आपको इस तरीके से करेक्शन छोटे टाइम फ्रेम पे देखने को मिलती है। तो अक्सर जब हम एग्जाम्पल जो आपके सामने बात कर रहे थे कि अगर पहाड़ों की बात की जाए तो पहाड़ों पे जब कोई भी बस ट्रैवल करती है तो आपने देखा होगा जहां पे मोड़ आते हैं तो स्पीड स्लो करनी ही पड़ती है। तो बचपन में हम एक काम क्या करते थे, जैसी स्पीड स्लो होती थी बस के पीछे चढ़ गए या अंदर चढ़ना है, वहां पे क्या होता है क्योंकि बस है बड़ा और वो जो टर्न होते हैं बहुत ही बहुत ही मैं कहूंगा वहां पे स्पीड बहुत कम करनी पड़ती थी, जिसकी वजह से आपको मौका मिल जाता है बस को बोर्ड करने का बिना रुके हुए। तो आप कहोगे यार वाह, तो भाई यही टाइम होता है जब स्पीड बहुत तेज है तो कहीं ना कहीं वो पानी पीने के लिए रुकेगा, या फिर मैं कहूंगा ये हॉल्ट मिलेंगे, मोड़ मिलेंगे, ये आपके लिए अपॉर्चुनिटी होती है। लेकिन उसके अलावा हम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बार-बार कहते हैं, बड़े टाइम फ्रेम में एक पॉजिटिव साइकिल का स्टार्ट होना, एक, एक मैं कहूंगा एक कॉन्फिडेंस मिलता है। ये पॉजिटिव साइकिल का स्टार्ट होना क्या है, कॉन्फिडेंस मिलता है इससे। और ये कॉन्फिडेंस देखिए, और अभी जब हम लास्ट टाइम पे इस अनुपम रसायन की आपके सामने बात कर रहे थे वाई Speciality Chemical Stock, तो यही उम्मीद थी कि या तो ये कंसोलिडेट करके नीचे आए या ऊपर ही ऊपर कंसोलिडेशन देखने को मिले। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आपको हम कहेंगे कि जरूर देखें, या ज्यादा पुराना वीडियो नहीं है। आज से दो हफ्ते पहले जब ये तीन दिन की रैली आई थी और उस, उस रैली के बाद इंतजार का, कंसोलिडेशन का इंतजार, और आप देख सकते हो उसके बाद one two three four five six seven eight almost two weeks ये कंसोलिडेट किया, और उसके बाद आज जो मूव है वो एक्सपेक्टेड मूव, लेकिन इसका जो दूरी है, इसका जो दूरी है वो तो अभी ये जस्ट पहला मूव मैं कहूंगा। ये वाला मूव किस चीज के लिए, देखिए ध्यान रखें, ये डेली का टाइम फ्रेम है, इक्वल लोज इसने बनाए थे, तो जो ये मूव था ये था उन लोगों के लिए कि भाई इस स्टॉक को रडार में रख लीजिए, अब जो है साइकिल स्टार्ट होगी तो आपको अपॉर्चुनिटी देगी। ये वाला मूव पहला मूव साइकिल का, और उसके बाद भाई जो टारगेट है भाई ग्यारह सौ हजार के लेवल के पास जाना है, तो भाई टारगेट तो बहुत दूर का है, लेकिन स्टॉक अभी तो ये तो बहुत जस्ट ये स्टार्टिंग है, लेकिन जब मंथली चार्ट पे इसको देखोगे, इसकी कंसोलिडेशन करेक्शन को देखोगे, आप कहोगे ये तो मंथली की करेक्शन जो है वो रिजॉल्व हो रही है, तो अभी जस्ट स्टार्टिंग फेज है। तो अभी हमारा क्या है, ये अगर मंथली के हिसाब से देखोगे जस्ट एक कंसोलिडेशन फेज है, जो इनिशियल लेवल पे ये उम्मीद है, इनिशियल लेवल पे इस रेंज में अप डाउन आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन धीरे धीरे फिर आगे की रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो टारगेट जोन, पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, फिर उम्मीद किस चीज की, कंसोलिडेशन, करेक्शन, यही सारी चीजें। तो हमेशा ये जरूर ध्यान दें, कभी भी किसी भी टाइम बड़े टाइम फ्रेम के करेक्शन को आप समझते हो तो आपको बार-बार कहेंगे कि इंतजार करें छोटे टाइम फ्रेम पे साइकिल के स्टार्ट होने का। तो ये अपॉर्चुनिटी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट। और इस तरीके की, अब देखिए, ये देखिए, ये स्टार्ट हुई थी साइकिल और बिल्कुल जिस तरीके से हम उम्मीद कर रहे थे थोड़ा सा और डीप ये करेक्शन आए, लेकिन मोमेंटम इतना खास, अब ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। देखिए मोमेंटम इतना जबरदस्त था कि प्राइस देखिए, प्राइस कंसोलिडेट किया जिसने आरएसआई को एकदम नीचे लेके आया, क्योंकि आरएसआई बहुत ऊपर था और आरएसआई को थोड़ा कंसोलिडेट किया, लेकिन थोड़ा सा और अच्छा होता अगर थोड़ा और डीप यहाँ पे करेक्शन होता तो ज्यादा बेहतरीन सिचुएशन और, लेकिन तेजी देखिए मोमेंटम ही इतना है। तो फिलहाल जो मोमेंटम है उसकी उम्मीद इससे ये लगाई जाएगी कि एटलीस्ट अपने इनिशियल टारगेट जोन्स को ये ध्वस्त करे, और उसके जो टारगेट जोन है वो यही है 880, ये रेंज जो है देखिए ये टारगेट जोन है इसके इनिशियल टारगेट जोन। उसके बाद फिर उम्मीद करेंगे ये जोन है जो ये टारगेट जोन है, फिर उम्मीद करेंगे कि फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट है, रैली आई है, करेक्शन आई है, तो फिर से करेक्शन कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिले, फिर अगला टारगेट जोन, फिर इसकी उम्मीद यहाँ पे करेंगे। तो कौन सा स्टॉक है? अनुपम रसायन। अनुपम रसायन कौन सा है? Speciality Chemical का स्टॉक। वाई Speciality Chemical अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो इसके बारे में काफी चर्चा हमने दो हफ्ते पहले करी थी, तो वाई Speciality Chemical Stocks ये जरूर देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और ध्यान इंपॉर्टेंट, मार्केट पॉजिटिव आएगी तो डेफिनेटली आपको इसी स्टॉक में नहीं बल्कि इसी तरीके से और स्टॉक्स में भी, बहुत ध्यान से इस बात को समझें, इसी तरीके से और स्टॉक्स में भी आपको साइकिल स्टार्ट होती हुई दिखेगी डेली टाइम फ्रेम पे। और अगर आप थोड़ा लंबे टाइम फ्रेम वाले हो, लॉन्ग टर्म वाले लोग हो, तो फिर डेली टाइम फ्रेम पे साइकिल जरूरी है, क्योंकि आवरली की साइकिल्स छोटी हो सकती है लेकिन डेली टाइम फ्रेम की साइकिल्स बड़ी होती है। तो मंथली, वीकली, डेली पे आप देखिए कहाँ पे करेक्शन रिजॉल्व हो रहा है, कहाँ पे वापस डेली की साइकिल पॉजिटिव आ रही है, तभी उम्मीद है। लेकिन अगर डेली टाइम फ्रेम पे 200 SMA से नीचे है और आपकी ये साइकिल स्टार्ट नहीं हुई तो प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है, क्योंकि मोमेंटम में लैक देखने को मिलता है। मोमेंटम छोटे टाइम फ्रेम पे जरूर है लेकिन बड़े टाइम फ्रेम की तरफ अभी शिफ्ट नहीं हुआ है, जिसको टाइम लग सकता है और वो कंसोलिडेशन बन के वो वहीं पे छोटे टाइम फ्रेम तक सीमित रह सकता है। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को और उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। वाई Speciality Chemical का ये वीडियो जरूर देखें, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और साथ में प्रैक्टिस के लिए आपको होमवर्क अक्सर हम देते हैं और वही होमवर्क आपको करते रहना है। डेली पे, डेली पे आपको एटलीस्ट 50 स्टॉक टॉप गेनर्स के चार्ट्स जरूर देखने हैं, मंथली, वीकली, डेली और आवरली। तो चार चार्ट आप देखोगे 50 स्टॉक के, तो मतलब 200 चार्ट्स आप देख रहे हो। तो ये प्रैक्टिस अगर आपने एक मंथ तक करी तो definitely you will see the impact. और इसको देखना है साइकिल की टर्मिनोलॉजी में, और प्राइस एक्शन की सीरीज देखिए, वहां से बेसिक्स उठाइए, उन टर्मिनोलॉजीज को, उन एरियाज को प्रैक्टिस जरूर करें। And thank you, thank you for watching the video.